जय हिंद साथियों, आप सभी का welcome करता हूं आपके चैनल jha maths magic पे, जहां रखते हैं हम आपको प्रोसेस सिलेक्शन तक पूरा अपडेट और देते हैं रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। आज जो है ना फिर से हम पुनः बात करने जा रहे हैं विकास मित्र भर्ती का, और कह सकते हैं विकास मित्र भर्ती का पता नहीं अब क्या हो गया, हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो है ना वैकेंसी निकल के सामने आ रहा है। अभी हम आपको चार डिस्ट्रिक्ट का जो है ना अपडेट देने जा रहे हैं विकास मित्र भर्ती का, चार डिस्ट्रिक्ट का। इससे पहले भी हमने आपको दिया है बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट का, लेकिन अभी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको चार डिस्ट्रिक्ट का अपडेट देंगे, एक साथ अपडेट देंगे। चार डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग block में, अलग-अलग Panchayat में विकास मित्र का भर्ती निकल के सामने आ रहा है और जिसका डेट भी बहुत ही नजदीक है। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा। हो सकता है कि आपके डिस्ट्रिक्ट का भर्ती हो और हो सकता है आप ही के block में हो, आप ही के Panchayat में हो और आपका वो भर्ती छूट ना जाए। तो चार भर्ती का, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि विकास मित्र का जो बहाली होता है ये पूरा का पूरा बहाली जो है ना दलित महादलित समुदाय के लोगों के हैं, ठीक है, वैसे लोगों के हैं, वैसे वंचित लोगों के हैं, वैसे समुदाय के लोगों के लिए होता है जो अगर टेंथ भी पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर वो टेंथ पास नहीं भी है, नाइन्थ है तो भी भर सकते हैं, एट्थ है तो भी भर सकते हैं, सेवन सिक्स फाइव ऐसे करके। इवन if महिला के लिए तो ये बताया गया है कि अगर वो साक्षर नहीं है लेकिन वो अक्षर आंचल योजना के तहत जुड़ी हुई है या वो इस प्रकार का कोई काम कर रही है तो भी वो फॉर्म को भर सकती है। तो देखते हैं कि ये चार डिस्ट्रिक्ट में किस किस block में ये भर्ती निकल के आया है, कहाँ पे महिला फॉर्म भर सकती है, कहाँ पे पुरुष फॉर्म भर सकता है, ये पूरे डिटेल में आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। लेकिन उससे पहले लाइक का बटन आप सभी से बनता है, क्योंकि आपके लिए है गुड इन्फॉर्मेशन, गुड न्यूज, सही नोटिस सही टाइम पे आपको हम देने जा रहे हैं। तो अगर आप विकास मित्र बनना चाहते हैं तो ये पूरे वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, कहीं छूट ना जाए आपके डिस्ट्रिक्ट में आया हुआ वैकेंसी। और हम आपको बता देते हैं कि अगर हो सकता है कि आपके डिस्ट्रिक्ट का ना हो तो भी जो है ना निराश नहीं होना है कि अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में विकास मित्र का बहाली आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम रखेंगे आपको प्रोसेस सिलेक्शन तक पूरा अपडेट और देंगे पूरा राइट इंफॉर्मेशन, सही इंफॉर्मेशन देंगे, नोटिस के साथ बात करेंगे ताकि आपका कोई फॉर्म छूटे नहीं और आपका सिलेक्शन हो। मोटो सिर्फ एक ही है jha maths magic का कि भैया आपके लाइफ में जो है ना मैजिक हो, जादू हो, नौकरी के रूप में हो, आपका सिलेक्शन हो, आपका तरक्की हो। क्योंकि हम बिलीव करते हैं help us to help you में, हम एक दूसरे की मदद करके ही आगे बढ़ सकते हैं और आप इस चैनल को बिहार का नंबर वन बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा और वीडियो को शेयर भी कर दिया करिएगा ताकि जो है ना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। तो ज्यादा समय ना लेते हुए हम आपको ले चलते हैं नोटिस बोर्ड पे और दिखाते हैं, क्योंकि चार डिस्ट्रिक्ट का दिखाना है तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। तो चार डिस्ट्रिक्ट का नोटिस आपको दिखाएंगे, ध्यान से देख लीजिएगा और कमेंट करिएगा, जो भी क्वेरी हो, जो भी क्वेश्चन हो आपका जरूर कमेंट करके पूछिएगा। थोड़ा सा कभी-कभी कमेंट की रिप्लाई में डिले हो जाता है, देरी हो जाता है, लेकिन हम रिप्लाई जरूर करेंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं नोटिस पे।
चलिए, तो सबसे पहले हम आपको जो है ना यहाँ पे देख लीजिए, कार्यालय अनुमंडल पदाधिकारी हिलसा विकास मित्र के रिक्त पदों पर नियोजन। अभी हम चार डिस्ट्रिक्ट का आपको बताएंगे, जिसमें अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का पूरे वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि आपका अगर डिस्ट्रिक्ट का आया हुआ है तो ना छूटे। देख लीजिए, अब यहाँ पे जो है ना आवेदन प्राप्त करने हेतु समय सीमा दिया हुआ है 20 से 10/7/2024 तक, मतलब 20 जून से लेके 10/7/2024 तक जो है ना आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। मेधा सूची तैयार करने का, प्रकाशन करने का तिथि यहाँ 12/7/2024 को मेधा सूची प्रकाशित हो जाएगा और मेधा सूची पे आपत्ति के लिए आपको 13/7 से 21/7 डेट दिया गया है। चयन सूची का प्रकाशन 26 को हो जाएगा। नियोजन पत्र आपको 2/8/2024 को मिल जाएगा, मतलब उस दिन आप मिठाई खाइएगा। चलिए अब देखिए इसका चयन का क्या है, चयन का क्राइटेरिया क्या है। तो देखिए सबसे पहली बात इसमें बता दिया गया है कि महादलित समुदाय से ग्रामीण क्षेत्र में रिक्त Panchayat एवं शहरी क्षेत्र में रिक्त वार्ड समूह क्लस्टर पर एक विकास मित्र का चयन किया जाएगा और विकास मित्र का नियोजन अनुबंधन के आधार पर किया जाएगा। Panchayat वार्ड क्लस्टर शहरी जिला में महादलित जाति के जनसंख्या में जो बहुलताएं होगी उस जाति का विकास मित्र का चयन होगा। चयन होने के लिए जो है ना आपको क्या होना चाहिए, निर्धारित महादलित परिवार की जाति बहुलता वाले होंगे, जो कि इसमें बताया जाएगा किस जाति के लोग उस फॉर्म को भर सकते हैं, ये भी बात बताया जाएगा। विकास मित्र का चयन किया जाना है, यही निवासी उसी उसी जगह के निवासी हो, आवेदन पत्र प्राप्त किया जाएगा। आवेदन का न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक रखा गया है, अगर आप मैट्रिक से भी कम है तो भी आप भर सकते हैं। विकास मित्र के चयन में शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक या समकक्ष नहीं मिलने की स्थिति में अगर कोई वहाँ पे मान लीजिए उस टोला में उस वार्ड में कोई मैट्रिक नहीं किया हुआ है तो आप वहाँ पे नौवीं ले सकते हैं, नौवीं नहीं तो आठवीं ले सकते हैं, आठवीं नहीं तो सातवीं ले सकते हैं, ऐसे करके ये जाता है। एज की अगर हम बात कर ले तो एज में अगर आप बात करो तो मिनिमम 18 इयर्स दिया गया है और मैक्सिमम जो है ना 40 प्लस रहता है यहाँ पे, ठीक है। जाति बहुलता के आधार पे होगा, ठीक है। नियोजन की अवधि जो है ना बता दिया गया है, 60 वर्ष तक के लिए आपका जो है ना अवधि रखा गया है, नियोजन अवधि। बहुत ही शानदार सैलरी है, ठीक है, मानदेय भी बहुत बढ़िया है। और ये देख लीजिए अभी जो हम इस डिस्ट्रिक्ट का दिखा रहे हैं ये नालंदा का है और नालंदा में प्रखंड का नाम है चंडी, चंडी प्रखंड में है और पं, Panchayat या वार्ड का नाम चंडी और औरत है, औरत। जाति देख लीजिए, जाति समुदाय जो बहुलता है जिसके लिए ये वैकेंसी आया है उस प्रखंड या वार्ड में वो है मुसहर का, ठीक है। तो मुसहर जाति के लोग ही उस वार्ड या Panchayat में भर सकते हैं। ये हो गया आपका नालंदा का, हिलसा नालंदा का। ये तो एक डिस्ट्रिक्ट का भी हम बताए हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट का भी हम बताने जा रहे हैं। पूरे वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि एक साथ इतना शानदार वैकेंसी निकल के आया है विकास मित्र का और कोई एग्जाम नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ जो है ना आपके अंक के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा, शानदार वेतन के साथ, शानदार मानदेय के साथ 60 वर्षों तक की अवधि के लिए आपको जो है ना रखा जाएगा। चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की ओर, वहां से देखते हैं कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में आया हुआ है। ठीक है, आ जाइए। अब ये देखिए समस्तीपुर, समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में भी आया हुआ है विकास मित्र का। ठीक है, समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में भी विकास मित्र का आया हुआ है और चौबीस छः दो हज़ार चौबीस से दो सात दो हज़ार चौबीस तक कल्याणपुर प्रखंड मुख्यालय में कार्यकाल में जाके आपको फॉर्म जमा कर देना है। तीन बजे तक आवेदन पत्र आवंटित किया जाता है। चयन हेतु योग्यता संबंधित जानकारी जो है ना, ये आपको महादलित मिशन डॉट ओ आर जी पे उपलब्ध है। अब आइए यहाँ पे विज्ञापन सूचना देख ले जो समस्तीपुर का है, इसके रिक्ति का विवरण समझ लेते हैं कि समस्तीपुर में कहाँ पे है। प्रखंड का नाम कल्याणपुर है, Panchayat का नाम दिया है मधुरापुर टारा, एक सीट है यहाँ पे और बहुलता प्राप्त है चमार, मतलब जाति की बात करें तो चमार जाति के लिए यहाँ पे है। और शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक या समकक्ष रखा गया है, मिनिमम एज 18 वर्ष और मैक्सिमम 60 वर्ष रखा गया है। ठीक है, और सब कुछ वही है, सेम प्रक्रिया होगा। ठीक है ना, नियोजन की गतिविधियां एवं समय अवधि को देख लीजिए, 24 से लेके चौबीस छः से दो सात तक आप आवेदन कर सकते हैं। कल्याणपुर प्रखंड मुख्यालय में आवेदन प्राप्त करना है, वहीं पे जाके फॉर्म भर के आपको जमा करना है। मेगा सूची का प्रकाशन चार सात दो हज़ार चौबीस का होगा। इसके बाद की प्रक्रिया में जो नोटिस आएगा फिर हम आपको अपडेट इन्फॉर्मेशन देंगे, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। आपको ये देखना है कि आपके प्रखंड में है, आपके प्रखंड में वार्ड में अगर ये फॉर्म है तो आपको ज़रूर भरना चाहिए, क्योंकि इतना हैंडसम सैलरी जो है बिना कोई एग्ज़ाम का, ठीक है ना, वो विकास मित्र को ही मिलता है। बहुत ही शानदार रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है। चलिए नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट में देखिए ये गोपालगंज सदर में आया हुआ है, गोपालगंज सदर में आया हुआ है। ठीक है, गोपालगंज में प्रखंड का नाम है कुचाय, कुचाय कोट, Panchayat का नाम बखरी है। आरक्षण कोटि देख लीजिए महिला का यहाँ पे है। फिर गोपालगंज थावे में है। डेट इसका जो भरने के लिए दिया गया है वो दस छः दो हज़ार चौबीस के द्वारा यहाँ पे से उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित किया गया है। ठीक है, दस छः दो हज़ार चौबीस से उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित है। संबंधित प्रखंड कुचायकोट एवं थावे में रिक्त पदों पर विकास मित्र के नियोजन के संबंधित विवरण ये नीचे में आपको हम दिखा रहे हैं। और इससे एक और आया था, वो था सीतामढ़ी का, जिसके बारे में हमने एक वीडियो बना के आपको दिखा दिया था। उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, अगर आप सीतामढ़ी से हैं तो वो फॉर्म भी आप फिलअप कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हम आपको एक बात और बता देना चाहेंगे कि जिस तरह से विकास मित्र का भी भर्ती निकल रहा है, सभी डिस्ट्रिक्ट में निकलेगा। जहाँ जहाँ पे महादलित दलित समुदाय की बहुलता है, जहाँ पे ज़रूरत है, सीट खाली है, हर एक जगह निकलेगा। लेकिन इसके लिए आप चैनल पे बने रहिएगा, जैसे ही अपडेट इन्फॉर्मेशन आएगा हम आपको अपडेट कर देंगे, क्योंकि ये बिहार का नंबर वन चैनल है, एकमात्र ऐसा चैनल है जो इस तरह के वैकेंसी के बारे में एक एक अपडेट इन्फॉर्मेशन देते हैं। बड़ा बड़ा वैकेंसी का भी अपडेट इन्फॉर्मेशन मिलता है, छोटे छोटे वैकेंसी के बारे में भी बताते हैं, ताकि आपसे कोई फॉर्म नहीं छूटे।
अब देखिए आवेदन प्राप्त करने की तिथि चौबीस छः से उनतीस छः, मेधा सूची तैयार करने का ये सब नोटिस आएगा। हम सब के बारे में आपको अपडेट इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो सही लगे, अच्छा लगे आपके लिए, ठीक है, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, कमेंट करके अपने क्वेरी को पूछिएगा। And best of luck everyone जो भी इस फॉर्म को भर रहे हैं। और thank you for watching Jha maths magic, ठीक है। जैसे ही नया अपडेट आता है, चाहे वो जिसका भी हो, हम आपको पूरा अपडेट इन्फॉर्मेशन देंगे। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट का भी अपडेट आने वाला है, बहुत जल्द आपके सामने वो अपडेट रखेंगे। तो once again thank you for watching Jha maths magic and best of luck everyone, thank you.
हम लोग का नहीं होगा।